नमस्कार YouTube channel N universe double two में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे GAS WELDING में प्रयोग होने वाले ऑक्सीजन और ACETYLENE cylinder के बारे में। और पहले कंपोनेंट देख लेते हैं। यहाँ दो cylinder हैं, उनके ऊपर प्रेशर रेगुलेटर लगे हुए हैं और इन दोनों cylinder से एक दो होस पाइप गई हैं जो टॉर्च के साथ कनेक्टेड हैं और टॉर्च के बाद नोजल से फिर फ्लेम निकल रही है। और यहाँ पर प्रेशर रेगुलेटर के एनलार्ज व्यू को दिखाया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं OXYGEN cylinder के बारे में। यह cylinder अलॉय स्टील के बने होते हैं और काले रंग के होते हैं और ACETYLENE cylinder की अपेक्षा यह लंबाई में अधिक और व्यास में कम साइज़ के बने होते हैं। काले रंग के OXYGEN cylinder की जो लंबाई है वह एक दशमलव दो नौ पाँच मीटर और इसका जो इंटरनल डायामीटर है जीरो दशमलव दो एक छः मीटर और एक्सटर्नल डायामीटर जीरो दशमलव दो दो नौ मीटर होता है। और इसके आउटलेट वाल्व में राइट हैंड थ्रेड होते हैं। इसके ऊपर ही ऑक्सीजन का रेगुलेटर फिट किया जाता है। और ऑक्सीजन का जो रेगुलेटर होता है उसका प्रयोग गैस प्रेशर को वर्किंग प्रेशर के अनुसार कम करने के लिए तथा ब्लो पाइप से ऑक्सीजन गैस को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। और इसमें दाएं हाथ की चूड़ियां होती हैं और यह काले रंग में रंगे होते हैं। और इस रेगुलेटर का भार ACETYLENE की अपेक्षा अधिक होता है और यह अधिक दबाव के लिए होता है। अगर बात करें, यह बाजार से किराए पर मिलता है जो ऑक्सीजन का cylinder होता है तथा ऑक्सीजन गैस समाप्त होने पर इसे जमा कराकर नया ले लिया जाता है। पुराने cylinder में दोबारा गैस भरने के लिए गैस प्लांट में भेज दिया जाता है। OXYGEN cylinder में गैस भंडारण की क्षमता सात मीटर क्यूब और प्रेशर 120 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से 150 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक होता है। अब बात करते हैं ACETYLENE cylinder के बारे में। यह cylinder अलॉय स्टील के बने होते हैं और मैरून रंग के होते हैं। OXYGEN cylinder की अपेक्षा ये लंबाई में कम और व्यास में बड़े होते हैं। ACETYLENE cylinder की जो लंबाई है वह तकरीबन पॉइंट एक दशमलव जीरो तीन मीटर होती है और इसका जो अंदरूनी व्यास रहता है वह पॉइंट थ्री ज़ीरो मीटर होता है और इसका जो रंग मैरून होता है और इसके आउटलेट वाल्व पर बाएं हाथ की चूड़ियां बनी होती हैं और इसके अंदर ACETYLENE गैस भरी होती है। यह गैस एक हाइड्रोजन गैस है जो जीरो दशमलव सात के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से अधिक दाब पर विघटित हो जाती है और ताप की अधिक मात्रा निकलने पर विस्फोटक भी हो जाती है। और इस cylinder के अंदर चारकोल या लाइम सील का पिंड होता है जो छिद्र युक्त होते हैं। इसमें एसिड एसीटोन द्रव मिला होता है जो 25 बार शोषित या घुल जाता है। ACETYLENE GAS CYLINDER आमतौर पर 20 डिग्री सेल्सियस पर 15 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर भरा जाता है। इसमें घुलनशील ACETYLENE होती है और घुलनशील होने से इसकी मात्रा की रीडिंग सही नहीं आती, इसीलिए उचित मात्रा का पता CYLINDER का वजन करके लगाया जाता है। और ये CYLINDER भी मार्केट से सिक्योरिटी जमा करवा कर मिलते हैं और GAS प्रयोग करने के बाद खाली CYLINDER वापस करके नया CYLINDER ले लिया जाता है। और जो ACETYLENE GAS रेगुलेटर होता है वह ऑक्सीजन GAS रेगुलेटर की भांति इसका प्रयोग ACETYLENE GAS प्रेशर और ब्लो पाइप से ACETYLENE GAS को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। और इसमें बाएं हाथ की चूड़ियां होती हैं और यह भी मैरून रंग का होता है। यह कम प्रेशर के लिए होता है तथा इसका भार ऑक्सीजन रेगुलेटर की अपेक्षा कम होता है। अब बात करते हैं ऑक्सीजन और ACETYLENE CYLINDER में प्रयोग होने वाले प्रेशर रेगुलेटर को प्रयोग करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। सबसे पहले CYLINDER का जो वाल्व है उसको खोलने से पहले प्रेशर एडजस्टिंग स्क्रू पूरा खुला हुआ देख लेना चाहिए, अन्यथा CYLINDER का अधिक प्रेशर वर्किंग प्रेशर गेज को खराब कर देगा। ऑक्सीजन के रेगुलेटर को ACETYLENE के CYLINDER पर फिट करने का यत्न न करें और न ही इसके विपरीत ACETYLENE रेगुलेटर को ऑक्सीजन के CYLINDER पर फिट करने की कोशिश करें। ACETYLENE रेगुलेटर को एलपीजी पर प्रयोग कर सकते हैं और इन्हें कसने से पहले सिलेंडरों को क्रैक करो तथा सीटों की धूल आदि साफ कर लेनी चाहिए। नटों को आवश्यकता से अधिक दबाव पर नहीं कसना चाहिए, अन्यथा चूड़ियाँ खराब हो सकती हैं। और इनकी चूड़ियाँ या असेंबली को तेल या ग्रीस नहीं देनी चाहिए, अन्यथा विस्फोट हो सकता है। इसके लिए केवल ग्लिसरीन का प्रयोग करना चाहिए। और वाल्व खोलते समय गेजों के शीशों के सामने नहीं खड़ा होना चाहिए, अन्यथा टूटकर चोट लग सकती है। रेगुलेटर की मरम्मत किसी अच्छे योग्य व कुशल कारीगर से करवानी चाहिए। यदि किसी प्रेशर गेज की सुई वापस न आए तो शीघ्र मरम्मत करवा लेनी चाहिए। यदि रेगुलेटर क्रीप करे तो इसके वाल्व की सीट आदि का निरीक्षण करके इसे तुरंत ठीक कर लेना चाहिए। अब बात करते हैं होस पाइप की। यहाँ पर एक पाइप OXYGEN CYLINDER से और दूसरी पाइप ACETYLENE CYLINDER से निकलकर वो टॉर्च के साथ जुड़ी हुई है। जो होस पाइप होती हैं विशेष प्रकार की पाइप हैं जिसका प्रयोग GAS को ब्लो पाइप तक पहुंचाने के लिए किया जाता है और यह पाइप रबड़ तथा बुने हुए कपड़े की कई परतों को जोड़कर बनाई जाती है। काफ़ी मजबूत होती है तथा गैस प्रेशर को सफलतापूर्वक सहन कर लेती है। यह हल्की, लचकदार तथा टिकाऊ होनी चाहिए और यह अलग अलग साइज़ में अवेलेबल होती है और इनका साइज़ इनके अंदरूनी व्यास से लिया जाता है। ऑक्सीजन गैस के लिए प्रयुक्त होज पाइप का जो रंग है वह काला या नीला होना चाहिए। ACETYLENE GAS के लिए होज पाइप का जो रंग है मैरून व लाल रंग होना चाहिए। ACETYLENE होज पाइप का अंदर का व्यास ऑक्सीजन होज पाइप की अपेक्षा अधिक होता है। ACETYLENE होज पाइप की अपेक्षा ऑक्सीजन होज पाइप के ऊपर अधिक परतें होती हैं। होज पाइप की परतें अधिकतम वर्किंग प्रेशर के अनुसार होती हैं। जब प्रेशर अधिक होता है तो अधिक परतों की पाइप की आवश्यकता होती है। होज पाइप को रेगुलेटर व ब्लो पाइप से जोड़ने के लिए क्लिप निप्पल के नटों की आवश्यकता होती है। ऑक्सीजन गैस के लिए प्रयुक्त निप्पल के नटों की चूड़ियाँ दाएं हाथ की होती हैं और ACETYLENE GAS के लिए प्रयोग की की जाने वाली निप्पल के नटों की चूड़ियाँ बाएं हाथ की होती हैं। ACETYLENE के निप्पल की पहचान के लिए नट में ग्रूव बने होते हैं और होज पाइप की लंबाई पाँच मीटर से बीस मीटर तक होती है और निप्पल फिट करते समय सावधानी रखनी चाहिए तथा ढीला होने से बचाने के लिए प्रयोग करने चाहिए। अब बात करते हैं टॉर्च या ब्लो पाइप की, क्योंकि टॉर्च को ही ब्लो पाइप कहते हैं और यह वह औजार है जिसमें दोनों गैसें ऑक्सीजन और ACETYLENE को परस्पर उचित मात्रा में मिलाकर फ्लेम उत्पन्न करने के लिए जलाया जाता है। हैंडल या बॉडी के पीछे ऑक्सीजन तथा ACETYLENE के लिए कनेक्शन होते हैं जिन पर होज पाइप फिट की जाती है और मिक्सिंग चैम्बर में दोनों गैसें परस्पर मिल जाती हैं तथा फिर हेड में से गुजरकर टिप या नोजल के द्वारा बाहर आकर जलने पर फ्लेम उत्पन्न करती हैं। नीडल वाल्व तथा कंट्रोल वाल्व दोनों गैसों की मात्रा को फ्लेम के गुणों के आधार पर सही रखने में सहायता करते हैं। और WELDING ब्लो पाइप या टॉर्च कई प्रकार के बनाए जाते हैं, जैसे high pressure blow pipe, low pressure blow pipe, automatic या equal pressure blow pipe. Welding nozzle या टिप ब्लो पाइप का प्रमुख भाग होता है जहां से गैसें जलने से पहले गुजरती हैं और यह फ्लेम का साइज व ताप की मात्रा को कंट्रोल करती हैं और यह तांबे की बनी होती हैं, जिससे अधिक ताप पर नोजल खराब नहीं होती और यह नंबरों से मिलती है जो एक से नब्बे नंबर तक होती हैं। तो दोस्तों, आज हमने बात की GAS WELDING में प्रयोग होने वाले ऑक्सीजन और ACETYLENE CYLINDER के बारे में और उससे संबंधित जो कंपोनेंट्स हैं उनके बारे में। और प्रेशर एडजस्टिंग स्क्रू को धीरे धीरे दाएं हाथ घुमाकर अंदर की तरफ कसना चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा भी प्रेशर पड़ने से GAS लो प्रेशर की तरफ आनी शुरू हो जाती है। और इसके अतिरिक्त जब हम रेगुलेटर को CYLINDER से जोड़ते हैं उसके लिए कुछ प्रोसीजर रहता है कि जो प्रेशर रेगुलेटर को चूड़ियों की दिशा का ध्यान रखते हुए कसना चाहिए। प्रेशर रेगुलेटर की गेज कसते समय ऊपर की तरफ सीधी होनी चाहिए और यदि जोड़ में पैकिंग हो तो उसकी हालात अच्छी है यह देख लेना चाहिए। CYLINDER का वाल्व धीरे धीरे खोलो तथा CYLINDER गेज की रीडिंग नोट करो, यह CYLINDER का अंदरूनी प्रेशर बताएगी। और CYLINDER के वाल्व को थोड़ा सा खोलकर बंद कर दो, इससे CYLINDER की क्रैकिंग कहते हैं। इससे वाल्व का जो मार्ग है तथा सीट साफ हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और anuniverse 22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।